हेलो एव्रिवान वेल्कम तु माई चानल दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा किचन टिप जो कि हम में से हर एक भारतिय किचन की जरूरत होती है लेकिन इसका रख रखाव बहुत ही मुश्किल होता है धनिया की पतियां और मिर्च तो हर एक भारतिय की ज जरूरत होती है हम में से बहुत सारे लोग इसे रोज लेके आते हैं लेकिन हमें एड़ एंड आफ दे डे इसको फेकना पड़ता है क्योंकि धनिया की पतियां काफी नाजुक होती है और बहुत ही जल्दी खराब हो जाती है और इसके साथ साथ इस्तेमाल होने वाली पताने जारी हो कि इन चीजों को कैसे स्टोर करें आप इनको बहुत लंबे समय तक इसी तरीके से क्रिस्पी पाएं और काफी इन में किसी तरीके की सडन की प्रॉबलम ना हो तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहां पे लिया है ए कि इसके अंदर किसी पी तरीके की सडन नहीं है यह गड़ी कुछ इस तरीके से मिली मुझे तो चलिए शुरू करते हैं कि इनका प्रॉपर स्टोरेज हमें कैसे करना है तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि आल्मोस्ट हो इसके यहां से नीचे वाला जो हिस्सा है इ हुआ हमकि देख सकते हैं कि 9 द allora है कि इसके इस पूरी तरीके से खुल गया है हमें कुछ इसको इस तरीके सेसे करते करते कि कहीं सड़ी हुई पत्न और जो अंदर बंद यह सरण तो नहीं है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह कंभी स्ओर्ण णिवादी नहीं है इनके अन तो आप उन्हें बिल्कुल अच्छी तरीके से रिमूफ कर दीजे क्योंकि एक पत्ती भी है यदि सडन वाली होगी तो फ्रिक्वेंट सडन पैदा करेगी और कुछ इस तरीके की यदि आपको पत्तियां मिलती हैं तो आप उन्हें भी अलग कर दीजे ये देखिए जो यलू हो रही पत्तियां है उनको भी दोस्टों आपको अलग कर देना है तो हमने ये इंशूर कर लिया कि इनमें किसी भी तरीके की सडन वेगिरण नहीं है तो चलिए फिर आगे क्या करना है तो अब हमें इस्तेमाल करना है एक कुछ इस तरीके का बास्केट अब जितनी अब हमारी धनिये की पत्तियां हैं हम उसको इसमें प्लेस कर लेंगे जो भी पत्तियां आपको खराब दिखें आप उन्हें अच्छी तरीके से बिल्कुल अच्छे तरीके से रिमूफ कर दीजिए यह देखिए अब हमने इनको रख दिया है टाप के नीचे और टाप कर देंगे आउन और धनिये की पत्तियों को कुछ इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से ऐसे कुछ ऐसे से करते हुए आप इनको अच्छी तरीके से वाश कर लीजिए तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैरी पत्तिया जो है वह बहुत अच्छी तरीके से वाश हो गई है अब हम इन्हें इस बास्केट में थोड़ी देर एस रहने देंगे ताकि इसमें जो भी बचा हुआ पानी है वह बहुत ही अच्छी तरीके से स्ट्रेन हो जाए तो दोस्तों करीब 20-25 मिनट हो गए है इन पत्तियों से पूरा पानी रिंस हो चुका है अब हमें इने अच्छी तरीके से एक ऐसा न्यूस पेपर आपको लेना है या आप कोई भी किचिन टॉविल ले सकते हैं लेकिन यदि आप न्यूस पेपर लेंगे तो वह ज्यादा बहतर रहेगा अब इन पत्तियों को बहुत अच्छी तरीके से आपको इनके ओपर फैला देना है कुछ इस तरीके से इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिए और फैन आउन करके करीब आधा घंटा इन्हें सूखने दीजिए ये बहुत अच्छी तरीके से इनका सूखना बहुत जादा जरूरी है तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि इन मिर्चों को क्या करना है तो सबसे पहले मिर्चें जो है हमने उनमें भी इन्शोर कर लिया थी कोई भी मिर्च जो है सड़ी गली ना हो तो सबसे पहले मिर्चों का जो ये portion है ना उनको आप कुछ इस तरीके से remove करते जाएं ये देखिए एक एक करके सारी मिर्चों का जो head वाला हिस्सा है वो remove करते जाएं और ध्यान रखें आपको remove कुछ इस तरीके से करना है so that कि ये इस तरीके से बाहर आए ठीक है तो हमने ये देखिए मिर्चों को कुछ इस तरीके से ये देखिए कुछ इस तरीके से ऐसे करना है ये आप जब इस तरीक ये देखिए ये cap सहीद बाहर आए तो ऐसा करते हुए हमने सारी मिर्चों का जो ये है जो dental वाला area है वो remove कर लेना है तो दूस्तों जैसा कि आप देख सकते होंगे हमारी जितनी भी मर्चे थी हमने उनको अच्छी तरीके से उनकी जो डंठल है वो रिमूफ कर दी है अब हमेने फिर से एक बास्केट में प्लेस करेंगे हमें बास्केट वन्स अगेन कुछ इस तरीके की हिलेनी है और हमें इन मर्चो को बहुट अच्छी तरीके से वॉश करना है रणिन वाटर के नीचे इन ृठि तरीके से वॉश कर लें तो जैसे कि आप देख सकते हमने इसे अच्छी तरीके से वाश कर लिया अब इसे फिर से थोड़ी दे के लिए छोड़ेंगे किससे किसका पूरा पानी निकल जाए तो दोस्तों हमने जहां धनिया रखा था उसी पेपर पे हम मिर्चों को भी स्प्रेड कर ले रहे हैं और इन्हें हम पंगय में कर आदे घंटे अच्छी तरीके से सुकने देंगे यह कुछ इस तरेके से इन्हें रहने देजिए बहुत अच्छी तरीके से सूख पानी ना रह जाए तो गया है इनको फैलाई हुए करीब आदे गंटे फैन मैंने चला रख था तो अब यह इंशूर करने के लिए इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रह गया हम एक किचन टॉवल लेंगे हमें कुछ इस तरीके से इनके करते हुए इनके ओपर डाप करते जान में घोने मैं लेंटना पानी ने कनने पानी आम तौञी है यह बहुत अची तरीके से इनको शुखा लें तो दोस्तो अब मैंने लिया है कुछ इस तरीके का एक कंटेनर यह जो मिठाई वेगरे वाले कंटेनर होते हैं उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो अब हम इनके अंदर हमें प्लेस करना है यह जो हमारे पेपर टॉबल्स होते हैं वो यानिकी पेपर नापकिन से इंको कुछ इस तरीके से अच्छी तरीके से स्प्रेग कर लिजिए और हमारी जो मिर्चे जो कि बहुत अच्छी तरीके से सूक चुकी है उनको आप इनमे तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हमारी जितनी भी चिलीस थी हमने उनको इसमें कर दिया है प्लेस बहुत अच्छी तरीके से धो सुखा करके तो आप सबसे अच्छी चीज तो यह हो गई कि इनकी जो है शेल्फ लाइफ काफी बढ़ गई और दूसरी चीज यह है कि आप यदि बहुत जल्दी में हैं तो आप इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि आपने इन्हें अच्छे से धोके वाश करके रखा तो यह देखिए स्टोरेज के लिए यह हो गई बिल्कुल रेडी और यदि आप इस तरीके से अपनी चीजों को स्टोर करेंगे तो यह कम से कम 15-20 दिन तो बिल्कुल भी खराम नहीं होने वाली हैं अब बस आपको इस कंटेनर को फ्रिज में प्लेस कर देना है तो यह हो ग जैसा कि आप देख पारे होंगे कि हमने सारी जो धनिया की बत्तियां उनको बहुत अच्छी तरीके से चॉप कर लिया है चलिए देखते हैं अब इनका आगे क्या करना है तो हमने फिर से ले लिया है एक बार फिर से यह कंटेनर उसकी बाद हमने दोस्तों लिया है यह अच्छी तरीके से कवर हो जाएं उसके बाद जो हमारी धनिये की पत्तियां है आपको इसमें कर देना है प्लेस ये देखे दोस्तो इसके बाद ये जो टीशू पेपर का ये एरिया है इसको आपको कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है कि हमारी पत्तियां पूरी तरीके से कवर हो जाएं जब हमारी पत्तियां पूरी तरीके से कवर हो जाएंगी दोस्तों इसे हम बहुत अच्छी तरीके से कुछ इस तरीके से करके पैक कर देंगे उसके बाद हम इसमें लगा देंगे लिड यह देखिए यह भी स्टोर होके हो गई रेडी तो कुछ इस तरीके से हम अपनी धन्य और मिर्चे को बहुत अची तरीके से सुरक्षित कर सकते हैं इनको ready to use बना सकते हैं यह देखिए तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी यह टिप आपके लिए काफी useful होगी यदि आप working है तो of course यह आपके लिए और भी ज्यादा useful हो जाती है तो please मेरे चैनल को subscribe कर लीजे friends and families के साथ जरूर share कीजेगा फिर मिलते हैं अगली वीडियो में